Bharat Jodo Yatra आज Rajasthan के Dausa से जयपुर जाएगी। आपको बता दें कि कन्याकुमारी से शुरू हुई ये यात्रा कश्मीर तक जानी है और ये यात्रा बारह राज्यों से होकर गुजर रही है। आठवां राज्य है Rajasthan जहां वो पहुंची है। कुल 3570 किलोमीटर तक ये यात्रा होनी है। और साथ ही इससे पहले आपको बता दें, Rajasthan से पहले तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में यात्रा पूरी हो चुकी है। और Rajasthan के Dausa में आज Rahul Gandhi एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बताया जा रहा है करेंगे। और आज की यात्रा में हाल ही में जीत का जो सेहरा बंधा है, हिमाचल के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, Congress के विधायक Bharat Jodo Yatra में वो भी शिरकत करेंगे। और हर्षा हमारे साथ बनी हुई है। हर्षा, यहाँ पर थोड़ा Bharat Jodo Yatra का बताएं, सौवां दिन है और ये Rajasthan वो राज्य है, तमाम राज्यों से गुजरी है जहां पर Congress की सरकार है Rajasthan में। यहां आप बता रही हैं अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। थोड़ा आप ये बताएं कि सौवां दिन है, डेढ़ सौ यात्री जो Rahul Gandhi के साथ लगातार दक्षिण से शुरू हुई यात्रा से वो जारी रखी हुई है पैदल यात्रा, किस तरह का माहौल है, क्या कुछ परेशानियां भी उनको झेलनी पड़ रही हैं, थोड़ा उस यात्रा की डिटेल थोड़ा बताएं।
देखिए, आज जो यात्रा है वो 11 बजे ही खत्म हो जाएगी, फिर कल रेस्ट डे है। 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होएगा यहाँ पर जयपुर में और <clears throat> शाम को एक सुनिधि चौहान का कॉन्सर्ट है। और कॉन्सर्ट इसलिए है कि वो यूथ से जुड़ना चाहते हैं, क्योंकि सुनिधि चौहान को लेके आए हैं, पॉपुलर सिंगर हैं, फिल्मी गाने गाती हैं वो, और एक तरह से यूथ को आउटरीच करना चाहते हैं, क्योंकि Congress को कहीं ना कहीं लगता है कि वो उनका एक वीक पॉइंट है। सो, उसको सोच समझ के आज जो कॉन्सर्ट है वो रहेगा, फिर कल पूरे दिन रेस्ट रहेगा और 18 से वापस यहाँ से यात्रा निकल जाएगी और करीब 20-21 तक वो हरियाणा में प्रवेश कर जाएगी। तो लास्ट 3-4 दिन है यात्रा के। आ, मैंने जैसे कहा कि सारे राज्यों से गुजरी है, 12 राज्यों से गुजरी है, लेकिन आ, सिर्फ Rajasthan Congress शासित राज्य है जहाँ पर वो आई है। और वहाँ पे जैसे आपने जयराम रमेश का बयान सुना, वो एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि पार्टी एकजुट है। वो एक तरफ जरूर कहते हैं कि ये उसका चुनाव जीतना मकसद नहीं है, लेकिन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी चुनावी गणित से दूर कभी नहीं हो सकती है।
जी हर्षा, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और वहाँ से तस्वीरों के ज़रिए बताने के लिए कि किस तरह से ये पूरी यात्रा चल रही है। Rajasthan के Dausa से जयपुर जाएगी और वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करेंगे Rahul Gandhi.